नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 15 अगस्त 2021 रविवार का दिन है और श्रावण मास शुक्ल पक्ष सप्तमी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज विशाखा और स्वाति दोनों नक्षत्र आज रहेंगे, स्वाति और विशाखा। और आज के जो अभिजीत मुहूर्त होगा वह दोपहर ग्यारह बज के उनतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट पे और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं तुला राशि पे और रात्रि ग्यारह बजे से वृश्चिक राशि में चले जाएंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह होगा सुबह नौ बजकर एक मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर अंठावन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज इतिहास बदलेगा, क्योंकि कैरियर की अगर बात करें तो मिथुन राशि के जातकों आज का समय आपके लिए काफ़ी अच्छा भी जाने वाला है। कई मामलों में आज इतिहास बदलेगा, कई मामलों में आज आप काफ़ी ज़्यादा बेहतर करते नजर आएंगे। आज आपको अपने काम पर फोकस बनाए रखने की ज़रूरत है। इस समय आप थोड़ी सी लापरवाही करेंगे तो मिथुन राशि के जातकों इसका आपको अधिक नुकसान झेलना पड़ सकता है। इसलिए आप अपने काम पर फोकस बनाए रखें और अपने काम करने वाले साथ जो काम करते हैं उन लोगों के साथ तालमेल बनाकर ही चलना होगा, आगे बढ़ना होगा। व्यापारियों की बात करें तो मिथुन राशि के जातकों आज आपको मेहनत करने की ज़रूरत है और अपने मेहनत के दम पर बहुत बड़ा इतिहास बदलेगा, क्योंकि आज पुरानी डील फाइनल होगी। बिजनेस व्यापार में जो अभी तक डील नहीं फाइनल हो रही थी उस डील के रूप में एक इतिहास बदलेगा, महत्वपूर्ण डील फाइनल होगा। यदि आप मिथुन राशि के जातकों दिल लगाकर काम करते हैं अपने कार्य क्षेत्र पर तो इसका निश्चित ही आज आपको धन लाभ होगा। और आज के दिन पैसे कहीं पर भी इन्वेस्ट करने की अगर सोच रहे हैं, यदि मन बना ही लिया है तो आप आज किसी अच्छे जानकार से सलाह लेकर अगर पैसे इन्वेस्ट करें तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। हालांकि आज आपके द्वारा लिया गया कहीं उधार कर्जा भी आज चुकता करते नजर आएंगे। देखिए आज के दिन वैसे तो ठीक ठाक है, पैसे की वजह से आज आज किसी के साथ विवाद ना हो ये भी ध्यान देने की आवश्यकता है मिथुन राशि के जातकों। आज कैरियर में उच्च पद की प्राप्ति होगी और प्रमोशन के रूप में एक इतिहास बदलेगा। और किसी मल्टीनेशनल कंपनी से, जिस नौकरी जहां आप बड़ी कंपनी में आपने पहले बहुत पहले से अप्लाई किया हुआ था लेकिन आपको बार बार ट्राई करने के बाद भी मौका नहीं मिल पा रहा था, उससे में आपको ज़बरदस्त मौका मिलेगा। आज आपके बॉस और आपके यानी स्टाफ के जितने लोग हैं उनके साथ तालमेल बेहतर बना के चलना होगा मिथुन राशि के आपको।
कार्य करते समय विशेष रूप से ध्यान रखें, अपने कार्य क्षेत्र में किसी भी तरह की लापरवाही आज ना करें मिथुन राशि के जातकों। और मिथुन राशि के जातकों, आज आप बिजनेस व्यापार में कहीं पर भी निवेश करना चाहते हो तो अच्छा खासा लाभ होगा और आज आपको लॉटरी सट्टा के रूप में जबरदस्त मुनाफा प्राप्त होगा। मिथुन राशि के जातकों, आज आपका रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा जो काफ़ी समय से नहीं मिल पा रहा था और मिलने के लिए आपने सोचना बंद कर दिया था, लेकिन अब एक नए तरह से कहा जाए तो इतिहास ही बदल रहा है और आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। घरेलू जीवन में भी इतिहास बदलेगा, संतान की प्राप्ति हो रही है। अभी तक जो संतान की चाहत अधूरी थी मिथुन राशि के जातकों, उसमें आपको बदलाव देखने को मिलेगा। नई खुशखबरियां प्राप्त होंगी, नए यानी कि कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी करेंगे घरेलू जीवन पर। जीवन साथी के साथ तालमेल बेहतर होगा मिथुन राशि को। सोचे हुए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। अभी तक जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे उन कार्यों में भी आपको सफलता मिलेगी। जीवन साथी का भरपूर साथ मिलता नजर आएगा। जीवन साथी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताएंगे और उनके यानी कि उनकी सलाह से कुछ महत्वपूर्ण काम कर सकते हैं। अगर आप पुरुष है तो आज महिला से लाभ होगा और अगर महिला है तो पुरुष से लाभ होगा। संतान की कामयाबी से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। समाज में आप लोगों की मदद ले सकते हैं और लोगों की आप मदद कर भी सकते हैं। मिथुन राशि को आज के समय कहा जाए तो देखिए हर लिहाज से अच्छा है। आज आपकी लव लाइफ बहुत खूबसूरत रहेगी। लव पार्टनर के साथ जो विवाद थे, जो दूरियां थी, वो खत्म होंगी। आपस में नज़दीकियां बढ़ेंगी। कुछ गिफ्ट और उपहार देने की जो काफ़ी दिनों से आपने प्रयास कर रहे थे या फिर आपने प्रोमिस किया था, उस प्रोमिस को पूरा करते नजर आएंगे। तो आज आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। आज आपके दाम्पत्य जीवन में भी खुशियों से भरपूर रहने वाला है, क्योंकि जीवन साथी के साथ आज पुराने शिकवे गिलों को दूर करते नजर आएंगे। इसलिए तो कहा है कि आज मिथुन राशि को इतिहास बदलेगा। तो जो दूरियां थी, जो मतभेद थे, आज जीवन साथी के साथ वो खत्म होंगे और काफ़ी बेहतर अच्छे पल महसूस करेंगे। कुछ गिफ्ट उपहार देकर कुछ शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं अपने जीवन साथी के साथ। आज स्टूडेंट की बात करें तो मिथुन राशि को स्टूडेंट के लिए काफ़ी बेहतर दिन कहा जा सकता है। मिथुन राशि को बहुत अच्छी स्थितियों का निर्माण हो रहा है। कई महत्वपूर्ण काम होंगे, कई अच्छे कार्यों में भी आपको इजाफा जरूर देखने को मिलेगा। पंचम भाव पे चंद्रमा का गोचर होना आपके प्रेम संबंधों को दर्शाता है, बेहतर होगा। पढ़ाई लिखाई के मामले में बहुत अच्छे रहेंगे। कोई रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे हैं तो वर वो आपको आपके पक्ष में आएगा। या फिर आपके प्रेम जीवन में भी बहुत अच्छी रहेगी, प्रेम जीवन अच्छा रहेगा, पढ़ाई लिखाई तो अच्छी रहेगी, लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। मन मस्तिष्क जो विचार होंगे वो काफ़ी पॉजिटिव होंगे और माँ लक्ष्मी जी का भी आशीर्वाद बना रहेगा। आज के दिन धन के आगमन होंगे, धन के स्रोत बढ़ेंगे, धन के इनकम बढ़ने से मिथुन राशि को मन में काफ़ी उत्साह रहेगा। जो अभी तक कार्य सोच रहे थे उन कार्यों में भी आपको सफलताएं जरूर मिलेंगी। प्रत्येक कार्य में आपको सफलता मिलेगी, सोचे हुए कार्यों में आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो कुल मिला के कहा जाए तो स्थिति आपके पक्ष में है और हर प्रकार की स्थिति आपके पक्ष में रहने वाली है।
मिथुन राशि को अगर आप अभी तक किसी काम या किसी निर्णय को लेकर असमंजस की स्थिति थी तो आज आप उस असमंजस की स्थिति से बाहर निकलेंगे और मिथुन राशि को आज आप एक नया इतिहास बनाएंगे। कई महत्वपूर्ण काम करेंगे जो काफ़ी समय से अटके हुए थे, लटके हुए थे, उनको पूरा करेंगे। आज आप बैंकिंग के क्षेत्र से आपका आपका महत्वपूर्ण काम हो सकता है। बैंकिंग के क्षेत्र से जो काम आपका रुका हुआ था मिथुन राशि को, उस काम में आपको सफलता मिलेगी। यानी कहा जाए तो महत्वपूर्ण फैसले ले सकते हैं। मिथुन राशि को सोचे हुए कार्यों में इजाफा होगा। सोचे हुए कार्य भी आज आपके बनते नजर आएंगे। कुछ महत्वपूर्ण आज आज डिसीजन ले सकते हैं। जीवन साथी के साथ भी आज घरेलू जीवन अच्छा रहेगा। मिथुन राशि को घर परिवार के लिए काफ़ी समय दे पाएंगे। घर परिवार की जो स्थितियां हैं वो भी आपके आज पक्ष में आती नजर आएंगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थितियां बहुत ही शानदार रहने वाली है। हर प्रकार से सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। आज अपने घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। विदेश जाने के मौके मिलेंगे। विदेश में सेटलमेंट होने का, विदेश में पढ़ाई करने का या फिर विदेश में कुछ करने की चाहत जो आपकी अधूरी थी उसके लिए एक नया इतिहास बदलेगा और आप वहाँ कुछ करते दिखाई देंगे। तो कुल मिला के कहा जाए तो स्थितियाँ काफ़ी अच्छी और आपके पक्ष में और बेहतर आ रही है। हर प्रकार से अविवाहित जातकों के जीवन में किसी नए दोस्त की दस्तक हो सकती है जो कि मिथुन राशि को आज आपके लिए काफ़ी बेहतर दर्शा रही है। सामाजिक दृष्टि से काफ़ी मान सम्मान बढ़ेगा और राजनीतिक क्षेत्र से जुड़ाव आपका लगाव काफ़ी मान सम्मानित व्यक्तियों से हो सकता है। बड़े लोगों के साथ उठना बैठना हो सकता है। आज कुछ महत्वपूर्ण काम राजनीतिक क्षेत्र से भी हो सकता है। जमीन प्रॉपर्टी का अगर काम करते हैं, रियल एस्टेट का काम करते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो मिथुन राशि को आज आपको अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है। राजनीति के द्वारा महत्वपूर्ण काम होंगे तो वहीं अगर मित्रों के द्वारा आज महत्वपूर्ण काम होंगे। मित्रों के सहयोग से, जीवन साथी के सहयोग से, रिश्तेदारों के सहयोग से मिथुन राशि को आज आपके लिए बहुत अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। इसलिए तो कहा है आज इतिहास बदलेगा। तो मिथुन राशि को आज काफ़ी दिन अच्छा रहने वाला है। आज के दिन बहुत बेहतर रहने वाला है। आज दोस्तों के साथ भी एंजॉय करेंगे, पढ़ाई लिखाई पे मन लगेगा, करियर, बिजनेस, व्यापार में अच्छी उपलब्धि हासिल हो सकती है। आज आपका शुभ रंग रहेगा मिथुन राशि के को यहाँ पर बैगनी कलर और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 85 परसेंट। तो दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।